हेलो एवरीवन, आज है नाइन्थ फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani Wilmar के बारे में और उसके अलावा अदानी ग्रुप की सारी कंपनियों के बारे में जिसमें आज लगातार भयंकर गिरावट है। Adani Enterprise दोबारा 15% की गिरावट दिखा रहा है। अदानी पोर्ट जो रिकवर करा था वो भी 7% की गिरावट दिखा रहा है। अदानी पावर यहाँ तो एक्सपेक्टेड था ही और कल इसको लेकर मैंने वीडियो भी बनाया था कि नतीजे बहुत ही खराब आए हैं, तो आज ये 5% की गिर-, की गिरावट दिखा ही सकते हैं। अगर नहीं दिखाते तब तो गड़बड़ है। और 5% की जो गिरावट है वो देखने को मिली क्योंकि रिजल्ट्स बहुत खराब थे, जिसको लेकर कल मैंने वीडियो बनाया भी था और मैंने कहा भी था कि ब-, कि ये गिरेगा कल। यहाँ पर अगर बात करने जाए तो अदानी गैस ये तो कहीं पर भी संभला नहीं है। जब से रिपोर्ट्स आई है हिंडनबर्ग की सबसे ज़्यादा ये टूटा ही। बाकी कंपनियों में बीच बीच में कभी देख, तेज़ी देखने को मिली भी थी, लेकिन अदानी गैस में वो सीन देखने को नहीं मिला क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी महंगा था, काफ़ी हाई पी के ऊपर ये ट्रेड कर रहा था। अदानी की बात करें तो भैया अदानी गैस सॉरी ग्रीन की बात करें तो यहाँ पर भी गिरावट है और बहुत भयंकर गिरावट यहाँ पर भी है 5% की। इसके अलावा अदानी ट्रांसमिशन, इनके नतीजे आए थे, अच्छे रिजल्ट्स थे, तभी भी मैंने कहा था कि मत खरीदना, भले ही नतीजे कितने भी अच्छे क्यों ना हो, लेकिन फिर भी ये बहुत महंगा है। 150 के पी पे बैठा हुआ है ये अभी भी इतनी गिरावट के बावजूद भी। अंबुजा बेहतरीन कंपनी है, लेकिन फिर भी आज ये भी टूटा है यहाँ पर। और एसीसी में भी देखो तो गिरावट है। बस एक Adani Wilmar जो है वो थोड़ा सा संभलता हुआ नजर आया, लेकिन अब ये भी धीरे धीरे नेगेटिव में जाता हुआ नजर आ रहा है। इनके भी कल नतीजे सामने आए थे जिसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक्चुअली में मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि भैया गिरावट देखने को मिले। कल मैं एक्सेप्ट मतलब कल मुझे लग रहा था कि गिरावट आएगी, लेकिन कल आई नहीं, कल तेज़ी देखने को मिल गई। कल जैसे ही आरबीआई की अनाउंसमेंट हुई थी रेपो रेट को लेकर, मुझे लगा था कि बाजार थोड़ा सा थोड़ा सा तो रिएक्ट करेगा उस खबर को ध्यान में रखकर, लेकिन बाजार ने रिएक्ट किया, लेकिन पॉजिटिव वे में किया, बाजार भाग गया। और आज अगर आप देखो तो बाजार थोड़ा सा रिएक्ट कर जरूर रहा है, थोड़ा सा हल्का सा जरूर हो रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा जो, जो झटका लग रहा है वो अदानी ग्रुप को लग रहा है। यहाँ पर अदानी में अगर आप देखो तो एक बड़ी अपडेट्स जो निकल कर आई है हाल फिलहाल में वो ये भी है कि जो अदानी गैस ने जिनके साथ ज्वाइंट वेंचर किया है टोटल एनर्जीज, वहां पर इनका पहले प्लान था हाइड्रोजन को लेकर, और अभी ये सारी कंट्रोवर्सी के बाद उन्होंने अपना उस प्लान को होल्ड पे डाल दिया है। हाइड्रोजन को लेकर जो प्लान था वो उसके साथ उनका ज्वाइंट वेंचर होने वाला था अदानी के साथ, लेकिन अभी वो प्लान होल्ड पर है। अगेन कैंसिल नहीं है, होल्ड पर है, ठीक है। Adani Wilmar 416 पे शेयर ट्रेड कर रहा है। नतीजे अगर हम देखें तो नतीजे इनके काफी अच्छे थे। कल 16% का राइज था वॉल्यूम में और ये और इवन रेवेन्यू में भी अप था। मैंने इससे पहले कल ही मैंने मॉर्निंग में Adani Wilmar को लेकर वीडियो भी बनाया था कि इनके नतीजे जो है वो अच्छे आ सकते हैं।
क्योंकि जाहिर सी बात है मैंने बाकी कंपनी इनकी जो पीयर्स है मैरिको और पतंजलि के साथ इसका कंपैरिजन भी किया था कि फेस्टिवल सीजन था तो डेफिनेटली जो ऑयल कंपनीज थी, जो मतलब एडिबल ऑयल जो बनाती है वो कंपनी, उनके शेयर्स में तेज़ी देखने को मिलेगी और मतलब इनके प्रॉफिट्स में। और वहाँ पर दिखा भी सही, ढाई सौ करोड़ का इन्होंने मुनाफा भी कमाया, जो कि बहुत अच्छी बात है, जो इससे पहले पचास करोड़ से भी कम का था। और मैनेजमेंट की कमेंट्री भी है कि we are expecting our product portfolio for region specific product, ready to cook product. Category की बात करें यहाँ पर तो भैया रीजन स्पेसिफिक प्रोडक्ट ये लोग लेकर आएंगे, रेडी टू कुक प्रोडक्ट जो है उस पर भी ज़्यादा फोकस करने वाले हैं। अभी ये है कि कंपनी का जो मेन बिजनेस निकल कर आता है Adani Wilmar का, वो सिर्फ और सिर्फ निकलता है एडिबल ऑयल से। ये मार्केट लीडर है भैया भारत में, ठीक है। लेकिन उसके अलावा कंपनी फोकस कर रही है बाकी प्रोडक्ट के ऊपर भी फोकस कर रही है। हालांकि आज अभी जब जब हम बात कर रहे हैं, जो पहले पाँच परसेंट की तेजी थी वो धीरे धीरे पाँच परसेंट की गिरावट की तरफ जा रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है सभी में पेन है, तो यहाँ पर भी देखने को मिलेगा, इसमें कोई कोई वो बात नहीं है। यहाँ पर कंपनी में अगर आप पिछले एक महीने में देखो तो पिछले एक महीने के अंदर Adani Wilmar में लगातार गिरावट बनी थी, लेकिन दो दिनों से ये तेजी दिखा रहा था, ठीक है। उनतीस परसेंट की अभी भी गिरावट यहाँ पर बनी हुई है। Adani Wilmar large cap company जरूर है, चौवन हज़ार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम साठ लाख के देखने को मिल रहे हैं और बाजार जस्ट अभी ओपन ही हुआ है। कंपनी के नतीजे काफी अच्छे आए, पंद्रह हजार चार सौ करोड़ से भी ज्यादा का इनका रेवेन्यू देखने को मिला, जो पिछले क्वार्टर तक चौदह हजार करोड़ था। तो रेवेन्यू में भी अच्छा जंप है, तकरीबन नौ से दस परसेंट का जंप रेवेन्यू में रहा। प्रॉफिट में चार सौ परसेंट का जंप रहा पिछले क्वार्टर के मुकाबले, जो कि अगेन एक अच्छी बात है यहाँ पर। Adani Wilmar अगर हम बात करने जाए तो अदानी और विल्मर ग्रुप का ज्वाइंट वेंचर है। According to money control user चौदह परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदो, खरीदारी करिए तो बने रहो। देखो मुझे ये कंपनी पसंद है, लेकिन मैंने पहले भी कहा था कि अदानी ग्रुप में जो गिरावट बनी हुई है, सेंटीमेंट यहाँ पर थोड़े से पॉजिटिव होते नजर आए जरूर है, लेकिन हमें यह समझना होगा कि सरकार ने यहाँ पर, मतलब सॉरी सरकार नहीं लेकिन सेबी ने शॉर्ट सेलिंग को रोकने के लिए इनको भैया प्रोटेक्ट किया था बीच में, ठीक है। जैसे ही वो प्रोटेक्शन हटेगा आपको थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी। ये मैं दो तीन दिनों से बता रहा हूं आपको, ठीक है, कि भैया शॉर्ट सेलिंग को रोकने के लिए प्रोटेक्ट, और मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाया था दो तीन दिन पहले इसको रिगार्डिंग कि जैसे ही शॉर्ट सेलिंग दोबारा भी देखने को मिल सकती है यहाँ पर, क्योंकि लगातार ये भाग रहा था तो कहीं ना कहीं ये रुकेगा। क्योंकि देखो अभी भी जो खबरों का बाजार है वो फिफ्टी फिफ्टी है, दोनों तरफा है, नेगेटिव भी है पॉजिटिव भी है। सेंटीमेंट भी अगर आप देखो तो नेगेटिव है पॉजिटिव है, लेकिन कुछ चीजें हैं जिसको आप अवॉइड नहीं कर सकते हैं। जो एलिगेशंस इनके ऊपर लगे हैं, कुछ कुछ एलिगेशंस ऐसे हैं जिसको आप अवॉइड नहीं कर सकते हैं। और ऐसे में कुछ कंपनियां इनकी बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड तो है ही, काफ़ी महंगी है, जिसपे कोई तुक नहीं बनता उस प्राइस पे। जैसे कि अदानी गैस हो गया, अदानी ग्रीन हो गया, अदानी ट्रांसमिशन हो गया, ये कंपनियां का कोई पॉइंट नहीं बनता था कि ये तीन तीन हज़ार पे बैठे हुए थे, ठीक है, जबकि कंपनी का उतना प्रॉफिट भी नहीं था, ना ही कंपनी, और इवन 800-900 के पी पे ट्रेड कर रही थी ये सारी कंपनियां। तो जाहिर सी बात है कुछ चीज़ें जो मैं मानता हूँ कि हाँ जो है वो सही था, मतलब इतने महंगे तो नहीं होने चाहिए थे यहाँ पर। और जो एलिगेशंस भी इनके ऊपर लगे हैं कि एक ही एफ आईज के बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है यहाँ पर, 95% तक का इन्वेस्टमेंट है, सेम एड्रेस पर है, और ये हम लंबे समय से जानते हैं, ठीक है, हम जानते हैं ये सारी चीज़ें, हम 6-7 महीने पहले भी ये सारी चीज़ें हो चुकी है, लेकिन उसके बाद भी कुछ हुआ नहीं। लेकिन इस बार जो है ना वो चीज़ें जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर चली गई है। पहले जब ये हुआ था तो भैया हमारे देश तक सीमित थी, लेकिन अब चीज़ें इंटरनेशनल लेवल पर चली गई है, तो अब दिक्कत आ रही है बॉन्ड मार्केट में। कुछ बड़े ब्रोकरेज ने भैया इनके बॉन्ड मार्केट की रेटिंग ज़ीरो भी कर दी थी वहाँ पर, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि अदानी की सभी कंपनियां ख़राब नहीं हैं। मैंने पहले भी कहा था कि मैं पोर्ट पे दाव खेलना पसंद करूंगा, और पोर्ट पे मैंने पहले भी कहा था कि चार सौ पचास रुपये के नीचे जाएगा, खरीदारी के मौके बनेंगे, ठीक है। लेकिन साथ में मैंने ये भी कहा था कि छः सौ रुपये के ऊपर खरीदने का पॉइंट नहीं बनता, क्योंकि अभी भी सेंटीमेंट थोड़ा सा नेगेटिव ज़रूर है। साथ में मैंने ये भी कहा था कि साढ़े पाँच सौ, पाँच सौ रुपये पे ऊपर खरीदने का पॉइंट नहीं बनता है। खरीदारी करी है तो बने रहो आप, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, आपकी नज़र होनी चाहिए चार सौ पचास से पाँच सौ रुपये की रेंज पर, ना कि और ज़्यादा महंगी रेंज पर। Adani Enterprise मैंने पहले भी कहा था कि मैं बारह सौ तेरह सौ की रेंज में खरीदूंगा, हालांकि वो गया भी था उस लेवल पर और मौके बने भी थे, लेकिन जब दोबारा भागना शुरू कर दिया इसने तो अगेन ये चीज़ क्लियर थी यहाँ पर कि थोड़ी तेज़ी थोड़ी गिरावट इसी तरीके से ये ट्रेड करेगा, और थोड़ा थोड़ा, क्योंकि देखो हर रोज़ तेज़ी नहीं आएगी, इतना भी पॉजिटिव सेंटीमेंट नहीं है, ठीक है। अभी तो भैया विपक्ष भी हंगामा कर रहा है अदानी को लेकर पूरे के पूरे संसद में। देखा जाए कंपनी में तो 68 का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी 48 का है, थोड़ा सा महंगा जरूर है, इससे थोड़ा सा करेक्शन बनता भी है। 50% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। और हम अगर हम होल्डिंग के बारे में देखें तो 87.94% की होल्डिंग है प्रमोटर के पास। और अब अदानी और विल्मर ग्रुप का ये जॉइंट वेंचर है, ये भी जैसे इनका भैया अदानी गैस में था टोटल एनर्जीज के साथ। यहाँ पर देखो तो म्यूचुअल फंड के पास 0.02% की होल्डिंग है, 0.11% डोमेस्टिक के पास है, तो यहाँ पर भी बड़े फंड हाउस के पास बहुत कम होल्डिंग है। एफ आई यहाँ पर 1.57% है, रिटेल्स और अदर्स की 10.35% की होल्डिंग देखने को मिल रही है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 8.94% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखो Adani Wilmar को लेकर मैं कहूंगा कि ये जो गिरावट आ रही है ये डेफिनेटली वजह यही है कि पूरी की पूरी अदानी ग्रुप के शेयर्स में गिरावट है, तो जाहिर सी बात है आपको थोड़ी बहुत गिरावट यहां पर भी देखने को तो मिलेगी, उसमें कोई शक की बात नहीं है।
Adani Wilmar मेरे हिसाब से खरीदारी के मौके यहाँ पर ज़रूर है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन चार सौ रुपये के नीचे है। कल भी मैंने वीडियो बनाया था इसके ऊपर, इससे पहले भी मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे, मैंने कहा था कि चार सौ रुपये के नीचे जाए तो आप थोड़ी सी क्वांटिटी खरीदना, लेकिन साथ में कहा था थोड़ी सी ही खरीदना, क्योंकि भाई सेंटीमेंट इतना पॉजिटिव नहीं हुआ है, ठीक है। थोड़ी सी क्वांटिटी खरीदना, फिर हर पचास रुपये की गिरावट में अगर आप चाहो तो एवरेज कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि चार सौ रुपये आपने खरीदा, जैसे कि तीन सौ नब्बे के आसपास आपने खरीदा, थोड़ी सी क्वांटिटी अगर गया वहाँ पर तो फिर बाद में अगर तीन सौ चालीस पे जाता है तो आप थोड़ी सी और क्वांटिटी खरीद लो, फिर वापस थोड़ा सा और गिरता है तो आप थोड़ी सी और क्वांटिटी खरीद लो। तो इस तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हो। आपका जो नजरिया है वो लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, क्योंकि देखो कंपनी बर्बाद तो नहीं हो रही, कंपनी प्रॉफिट कर रही है और कंपनी एडिबल ऑयल में भैया मार्केट लीडर है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। कंपनी राइस प्रोसेस मतलब जो राइस प्रोसेसिंग यूनिट्स भी इन्होंने खरीदे थे, राइस सेगमेंट में भी कंपनी काम कर रही है और भी कई सारी जो प्रोडक्ट है कंपनी वहां पर भी एक्सप्लोर कर रही है। तो Adani Wilmar मेरे हिसाब से कंपनी जिस प्राइस पे है वो प्राइस यहाँ से अगर थोड़ा सा करेक्शन आता है तो खरीदारी के मौके यहाँ पर बनते हैं, लेकिन एक लेवल पर बहुत सारे मत खरीद लेना, ये मैं कई बार बोल रहा हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं कि थोड़ा आता है और एक साथ सारा का सारा पैसा डाल देते हैं, फिर कहते हैं कि अब मैं क्या करूँ, अब मैं क्या करूँ। तो याद रखिए ये जो गिरावट है ये ऐसा नहीं है कि मतलब और नीचे नहीं जा सकता, या फिर जब भागना शुरू कर दे ऐसा नहीं कि यहाँ से भी ऊपर ही ऊपर जाता रहेगा। याद रखिए ऐसा होगा, ठीक है। इन ये दो तीन दिनों से जो तेज़ी आई थी हमें यहाँ पर, उसका रीज़न था कि भैया थोड़े से प्रोटेक्टेड थे यहाँ पर, शॉर्ट सेलिंग को रोका जा रहा था, ठीक है। अब आप हर रोज़ नहीं रोक सकते हो, कभी ना कभी तो आपको उसको बाहर निकालना पड़ेगा। Adani Enterprise खरीदारी करी है तो अगेन बेचने की जरूरत नहीं है, बने रहिए आप यहाँ पर, ठीक है। ऑलरेडी लॉस हो रहा है, बने रहिए यहाँ पर। अदानी पोर्ट खरीदारी करी है, बेचने की जरूरत नहीं है, बने रहिए यहाँ पर, ठीक है। और गिरावट आती है, जो लेवल मैंने कहा वहां पर एवरेज करने के आपको मौके ढूंढने चाहिए। बाकी अदानी पावर, अदानी पोर्ट, इन सबको, सॉरी अदानी पावर है, अदानी गैस है, अदानी ग्रीन है, अदानी ट्रांसमिशन, उसको फुल्ली अवॉइड करो, जरूरत नहीं है। अंबुजा एक अच्छा लगता है मुझे, ठीक है, तीन सौ साठ रुपए का शेयर है और यहाँ पर अगर हम देखें तो नतीजे बहुत अच्छे आए थे, लेकिन फिर भी शेयर प्राइस में कोई उतना खासा दमखम दिखाया नहीं इसने। तो अंबुजा सीमेंट अगर आपको ये शेयर तीन सौ बीस रुपए के आसपास मिलता है या उससे नीचे जाता है, जो मैं प्राइस बता रहा हूँ ये वो प्राइस है जब अदानी ने खरीदा था, तब ये ऑलरेडी उस प्राइस पर ट्रेड करता, दो सौ अस्सी तीन सौ पर ट्रेड करा था अदानी के खरीदने से पहले। अदानी के आने के बाद ये साढ़े पाँच सौ तक गया, ठीक है। तो अगर दोबारा ये आपको दो सौ अस्सी तीन सौ रुपए के रेंज में नजर आता है अंबुजा सीमेंट का शेयर, तो वहां पर खरीदारी के भी मौके अंबुजा में बनते नजर आ सकते हैं। खरीदारी करी हो तो बने रहिए, डर के निकलने की भी जरूरत नहीं है, कंपनी अच्छी है। मुझे जो कंपनी पसंद आती है वो ज-, वो पोर्ट है, विल्मर है, एंटरप्राइज है, लेकिन जो प्राइस मैंने कहा वो प्राइस पे, ठीक है। ये नहीं कि जिस प्राइस पर ट्रेड करो उस प्राइस पे जा, पे जाके खरीद लो। और एक अंबुजा है, तो नज़र यहाँ पर होनी चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Adani Wilmar के बारे में आप क्या सोचते हैं, नतीजे के बारे में क्या सोचते हैं, आज की जो गिरावट आई है अदानी ग्रुप में उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.